फ्रेंड्स, मैं जिस बात पे आ रहा था, मैंने मेरा एट्थ मई को मेरा मम्मी को कोरोना से डेथ होने के बाद मैंने उसका एक दो दिन के बाद एक विज़न इंडिया का डॉक्यूमेंट्स लेके आया था। जो डॉक्यूमेंट मैं मेरा मम्मी को डेडिकेट किए थे, उसमें मैंने कम से कम छः घंटा का मैंने प्रेजेंटेशन रखा है, जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को मैंने टैग किए है, प्राइम मिनिस्टर ऑफिस को। हमारा विजन ऑफ इंडिया, जैसे हर एक इंसान सोचते हैं विजन ऑफ इंडिया क्या होना चाहिए, जैसे आपका विजन ऑफ लाइफ भी होना चाहिए। आप जिस देश का नागरिक हो, बीइंग एज ए नेशनलिस्ट, मैंने विजन ऑफ इंडिया का डॉक्यूमेंट पब्लिश किया, एक डार्क रूम बना के छः घंटा का प्रेजेंटेशन दिया है, जिसके ऊपर मैंने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर बताया है कहाँ कहाँ चेंजेस लाना है, अगर इस देश को एक सही रास्ता पे लेके आना है। मैं यही सोच रहा हूँ हम लोग सही डायरेक्शन में नहीं जा रहा हूँ, ये हमने दिया है। सरकार को मानना है नहीं मानना है वो डिफरेंट बात होती है, जिसके ऊपर मैंने क्लियर कट बताया इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का जब क्या लूपहोल्स है, उसको क्या रेक्टिफिकेशन का ज़रूरत है, उसके बारे में बात किया है। उसमें तीन चार मुद्दे पे बात किया, जिसको मैंने बताया ये ब्लैक होल है, आर्टिकल 164, बैकडोर एंट्रीज जो 70-75 साल में हमारा समाज को कैसे खा रहा है, अगर ये डेमोक्रेसी को बचाना है, ये कानून को क्यों हटाना है, उसके बारे में बात किया है। मैंने डॉक्टर आम्बेडकर सर का नाम बताया, वो रिजर्वेशन के बारे में वो चाहते थे टेम्पोररी 10 साल सबको, जैसे लोअर कास्ट शेड्यूल ट्राइब्स को ये अधिकार दिया जाए, लेकिन हमारा क्या है 10 साल के बाद नहीं, अभी 75 साल के बाद हमारा रिजर्वेशन का परसेंटेज भी बढ़ गया। How political system time to time इसको यूटिलाइज किए है, इसको लेके आया है, रिजर्वेशन देते रहा है। ये रिजर्वेशन अभी आज का डेट पे अगर हम नहीं निकाल रहा है, समाज के ऊपर क्या इम्पैक्ट डालेगा उसके ऊपर मैंने बताया है। इसके बाद मैंने यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में बताया है, इलेक्शन प्रोसेस को कैसे रिफॉर्म करना है उसके बारे में बताया है। मैंने ये भी बताया है लैंड रिफॉर्मेशन एक्ट के बारे में बताया है। मेरा कहने के बाद एक कोरिलेट करने का यही अर्थ है, डॉक्टर अमर्त्य सेन अगर यूनिफॉर्म इकोनॉमी चाहता है इंडिया के अंदर में, he must talk, why is not talking about the land reformation act जो कानून है कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर में। मैं ये विश्वास करता हूँ डॉक्टर अमर्त्य सेन इस देश का नागरिक है, ओल्डेस्ट सिटीजन है, सब इज्जत करता है, बात करे, एक्चुअल बात करके करके अगर देश का डेवलपमेंट कर सकता है, कंट्रीब्यूशन। सरकार को क्रिटिसाइज करके आपको कुछ नहीं मिलेगा। आप वोट देते हो नहीं देते हो हमको मालूम नहीं है। अगर आप इंडिया सिटीजनशिप, आपके पास इंडिया का सिटीजनशिप है, आपको नागरिक आप मानते हो, तो आप एक्टिवली अपना बात को रखो, सरकार को क्रिटिसाइज मत कीजिएगा।
जो लोग कर रहा है उसका नॉलेज विजडम से कर रहा है। आप सीएए का, एनआरसी का विरोध करते हो, क्यों करते हो वो भी बता दीजिएगा। जो हमारा ये संविधान के अंदर में बहुत पहले ये सब चीज़ आ चुका है, क्यों सीएए एनआरसी करना है उसके बारे में भी हम लोग बताएं। आपका स्टैंड क्या है ये बात बता दीजिए। हम क्या है ओपन सब कुछ कर दे क्या, जो कोई भी आए इंडिया के अंदर में आके हमारा डेमोक्रेसी के ऊपर खतरा पैदा करे, ह्यूमैनिटी के नाम पे हम सब कुछ कर देंगे। डॉक्टर अभिजीत के लिए भी ये चीज़ एप्लीकेबल है। अगर इस देश को बचाना है, अमेरिका में भी मैंने मेरा बहुत वीडियो में बोला था, अमेरिका की यही पॉलिसी लेता है, नहीं सबको अंदर एंट्री दे देता है। ये चीज़ जानने का हमारा अधिकार है, हर एक को हर एक डेमोक्रेसी बचाने का अधिकार है। ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड जो है उसको करना है तो उसको होलिस्टिकली देखना है। उसके लिए मैंने भी वीडियो बनाया कैसे ये भिखारी जो बेगर क्लास जो पॉपुलेशन डायनामिक्स को आपको इंक्रीज करता है। मेरा वीडियो में मैंने बताया खाली दिल्ली में तीन चार लाख आपको भिखारी है, रिफ्यूजी है, जिसके पास प्रॉपर शेल्टर नहीं है। वो कनाडा का थर्टी जो हमारा जो स्टेट पे असेंबली इलेक्शन होता है, स्टेट कॉन्स्टिट्यूएंसी होता है, उसका बराबर है। खाली भिखारी इंडिया में कितना मिलियन पॉपुलेशन है जो पॉवर्टी लाइन के नीचे है, गरीबी है, वो कहाँ से आया, कहाँ से ओरिजिन हुआ, कहाँ से इतना सारे बाहर काला कंट्री से इंडिया में आके तीन चार मिलियन इधर बैठा हुआ है, ये सब चीज़ को जानने का जो nobel prize जिसको मिलता है उसको विजडम बढ़ता है, इसके लिए उसको फिलोसोफर बोला जाता है। तो फिलोसॉफिकल वे में डॉक्टर अमर्त्य सेन, डॉक्टर अभिजीत को मैंने एनालिसिस करने के लिए बोल रहा हूँ। हमारा ये छोटा सा ना पड़ा दिमाग से हो सकता है समझ में नहीं आता है, बट मेरा जो समझ में आ रहा है मैं बोल रहा हूँ, डायरेक्शन दे रहा हूँ, उस डायरेक्शन में काम करेगा तो हो सकता है कुछ नया कुछ मिले। डॉक्टर अमर्त्य सेन, डॉक्टर अभिजीत को बोल रहा हूँ, पहले ये लोग नेशनलिस्ट है और यूनिवर्सल है, बाउंड्रीलेस पर्सन है, बाउंड्री का बाहर सोचते हैं, तो यही चीज़ जिस कंट्री में रहता है वो कंट्री में अप्लाई करने का कोशिश कीजिएगा। मैंने डॉक्टर आम्बेडकर सर के बारे में बताया, मेरा वीडियो में बहुत सारा वीडियो में बताया। डॉक्टर आम्बेडकर सर किस परिस्थिति में जाके संविधान लिखे हैं, जो ये तीन चार कानून के बारे में बताया है। आर्टिकल 164 क्यों रखने का जरूरत है। डॉक्टर आम्बेडकर भी डॉक्टर अल्फ्रेड नोबेल जैसे बेवकूफ़ नहीं था जिसको सरलीकरण करना है, क्यों 164 रखे है।
क्यों आप जो लोअर क्लास का ऊपर लाने के लिए 10 साल के लिए टेम्पोररी प्रोविज़न, वो भी तो लिख सकता है, ये जो रिजर्वेशन है ये परमानेंट होना चाहिए, टेम्पोररी क्यों रखा? मैंने जो चीज़ बता रहा हूँ बहुत क्रिटिकली एनालिसिस करना चाहिए, लेकिन हमारा पॉलिटिकल सिस्टम उसको यूज़ किए है। ये दो बात हो गया। तीसरी बात यूनिफॉर्म सिविल कोड के बारे में बताया है, वो अभी तक तो लागू नहीं हुआ। लैंड रिफॉर्मेशन एक्ट जो हमारा <clears throat> इकोनॉमिक का बेस लाइन है, कितने सारे स्टेट लैंड रिफॉर्मेशन एक्ट को इम्प्लीमेंट किया है, अगर वो एप्लीकेशन हो जाएगा तो इंडिया का इकोनॉमी का 50-60% प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगा। अभी भी हमारा डेमोक्रेसी का अंदर में भी बुर्जुआ सिस्टम, जमींदार सिस्टम बैठा हुआ है। हर एक के पास देश का बहुत सारे प्राइम मिनिस्टर हो चुका है जिसके पास लाखों एकड़ ज़मीन है। वही बुर्जुआ सिस्टम, जो बुर्जुआ सिस्टम आप डॉक्टर अमर्त्य सेन 1940 में बंगाल फेमिन देख के लिखे थे, बहुत सारे चीज़ लिखा है जिसमें आंखों से आंसू निकाल गया है जिस सब चीज़ देख के। मैं वो आंसू का ही बात कर रहा हूँ। अमर्त्य सेन को उसका नॉलेज विजडम यूज करके प्रेजेंट डे में हम क्या कर सकते हैं उसके बारे में डॉक्टर अमर्त्य सेन, डॉक्टर अभिजीत को बोलना चाहता हूँ। इसके बाद हमारा जो कहने का मतलब यही है, अभी जो कोरोना काल चल रहा है, कोरोना जो कोविड वायरस है, कोविड नाइन्टीन आर्टिफिशियल है, नेचुरल है, इसके बारे में मैंने हमारा वक्तव्य रखा, मैंने बताया है ये आर्टिफिशियल है। लेकिन डॉक्टर अभिजीत, डॉक्टर अमर्त्य सेन का क्या कहना है, वो नेचुरल है, डिजीज़ है, तो मैनेजमेंट तो है, सरकार कर ही रहा है। वैक्सीनेशन, वैक्सीन करने के लिए 10 साल लगता है, अभी एक साल में वैक्सीन करके कुछ ना कुछ कर रहा है। इंडिया का जितने कंट्रीब्यूशन है वैक्सीनेशन में वर्ल्ड में बहुत कम है। इतने सारे मैन्युफैक्चरिंग यूनिट गवर्नमेंट ने कोशिश कर रहा है कोरोना को कंट्रोल करने के लिए, ये मैनेजमेंट का ज़रूरत है, वो अपना कोशिश कर रहा है। और एक बात बोलना चाहता हूँ, हमारा जो जीडीपी है उसका अर्निंग मैक्सिमम, सरकार का अर्निंग कहाँ से आता है? सरकार का 8 से 10% मैक्सिमम जो टोटल पॉपुलेशन थे जीएसटी आता है, जो रेवेन्यू आता है, टैक्सेस कलेक्ट होता है, उसी से डेवलपमेंट होता है। उसी के अंदर में हम फ्री बीज गरीब गरीब बोल के सबको हम बांट दे। मैंने एनिमल इमोशंस के ऊपर काम किया था, अभी भी मैं कर रहा हूँ, जो चीज़ समझने का कोशिश कर रहा हूँ। फ्री बीज, उसके ऊपर भी मैंने पेपर पब्लिश किया है। How freebies concept is killing the basic instinct of humans, life के ऊपर कैसे जाता है। फ्री देने के बाद मैंने जो बेगार्स के ऊपर बताया, फ्री देने के बाद वो लेथार्जिक कैसे हो जाता है। उसके बजाय से हम अगर माइक्रो मैक्रो इकोनॉमिक्स का थ्योरी का <clears throat> एक सस्टेनेबल मॉडल डेवलप कर सकता है। सस्टेनेबल विलेज के बारे में मैंने विजन डॉक्यूमेंट में बात की है।
कैसे आइडियल विलेज ये small land with multi crop facilities, vertical scientifically agriculture करके एक फैमिली जी सकता है, उसके ऊपर मैंने विजन डॉक्यूमेंट में बताया है। मैं इधर बैठा नहीं हूँ सरकार को क्रिटिसाइज नहीं करने के लिए, बिकॉज सरकार हमने बताया, हमारा एक वोट सरकार में गया, मतलब आज जो सरकार चल रहा है हमारा भी कुछ योगदान है, इसके लिए सरकार चल रहा है। ये कोई डिक्टेटरशिप तो है ही नहीं, मोदी जी इधर बैठा नहीं है बिकॉज उसको कोई इंस्टॉल किया है, कोई इंस्टॉलेशन नहीं है। He has got every right to sit because he is democratically elected and he has every right to execute as per his wisdom, taking everybody into consideration. जो मोदी साहब बताते हैं, 140-45 करोड़ का इंसान जो पॉपुलेशन है उसको कंट्रोल करना है। अमेरिका का क्या पॉपुलेशन है doctor Amartya Sen? Total Europe, total America, total Russia का टोटल पॉपुलेशन जोड़ लोगे तो इंडिया का पॉपुलेशन इतना होता है। एक खाने वाली चीज़ नहीं है जो आप बोल दिया तो बोल दिया, बोलने के लिए पैसा नहीं लगता है, बट बोलने का पहले जो इंटेलिजेंट आदमी बोलता है उसको दस बार सोचना चाहिए क्रिटिसाइज करने के लिए। ये बात डॉक्टर अभिजीत, डॉक्टर अमर्त्य सेन को दोनों को ही मैं बता रहा हूँ। Before making any statement in public domain, think twice, thrice, four times what you are speaking. Dialectically आप उसको एनालिसिस करो, वो चीज़ खुद का देश पे बताओगे। अमेरिका में जितना डेथ हुआ है, इंडिया से काफ़ी ज़्यादा डेथ हुआ है। पॉपुलेशन के साथ पे भी कैलकुलेट कर लोगे तो इतना डेथ इंडिया में नहीं हुआ है। ये स्टैटिस्टिक्स भी आपके पास है, तब भी आप क्रिटिसाइज करते रहते हो। देखिए, क्रिटिसिज्म करना मैं समझता हूँ, क्रिटिसाइज करना है, कोई कॉन्स्टिट्यूशन जला देता है, लाठी पत्थर डाल देता है, जेएनयू कैंपस में आग जलता है, नेशनल फ्लैग को आग जला जाता है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को जला दिया जाता है। आर्टिकल 370 का आपका स्टैंड क्या है? आप चाहते हो आर्टिकल 370 फिर से वापस आ जाए, क्या है आपका? अगर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आर्टिकल 370 को एबोलिश किया है, बहुत सोच समझ के किया है। ये सब पढ़ने के लिए नॉम चॉम्स्की को पढ़ने का जरूरत नहीं है, इंटेलेक्चुअलिज्म करने का जरूरत नहीं है, इसके लिए नेशनलिज्म का जरूरत होता है। First of all you have to be a nationalist first. Doctor Amartya Sen, Doctor Abhijit, my simple suggestion being as Indian citizen, you come in the dais and say what is your stand, whether you are a nationalist or you feel that you are part of the universe and you have every right to speak. I don't have any, any problem, but चीज़ को डाइल्यूट मत कीजिएगा। डाइल्यूट इन दैट सेंस, हम 140 करोड़ का इंसान एक सरकार को एस्टाब्लिश किया है, विजडम दिए है देश को चलाने के लिए। आपने वोट दिया है नहीं दिया है हमको ये बात मालूम नहीं है। अगर वोट नहीं दिया है अगर अमेरिकन डेमोक्रेसी को आपने वोट दिया, better you take care your own country, because you have much more problem than us, much more deaths than us. We are fine absolutely here. Please don't work as a catalyst to destabilize the Indian democracy. Have some constructive criticism. मैं अगर छः घंटा का विजन डॉक्यूमेंट दे सकते हो, हो सकता है मैं पढ़े लिखे इंसान नहीं है, मैं छः घंटा का विजन डॉक्यूमेंट दिया है। आप इंटेलिजेंट आदमी हो, छः मिनट भी तो बोल सकते हो। एक कोरोना काल में आपका स्टैंड क्या है? कोरोना आर्टिफिशियल है, नेचुरल है? मैंने छः घंटा का वीडियो दिया है, मैंने डेढ़ सौ साल का इतिहास करके मैंने पढ़ के मैंने साइंटिफिकली बताया है, जो अभी बहुत सारा आदमी बहुत लैब पे बैठ के इस चीज़ को एनालिसिस कर रहा है। मेरा डॉक्यूमेंट यूएन के पास गया है, मेरा वीडियो यूएन के पास गया है, मेरा स्टैंड क्या है? Because I am a student from science, I am not a student from economics और आर्ट्स। इकोनॉमिक्स आर्ट्स ये तो ऑलरेडी है, भगवान सबको इकोनॉमिक्स, इसलिए मैं पोइट्री लिख पाता हूँ, लिटरेचर पढ़ पाता हूँ, अच्छे अच्छे थर्ड लेता हूँ। पंद्रह साल से मैं पोइट्री लिखा है, वो poetry science student, art student, इसीलिए आर्ट्स सबका अंदर में इनबिल्ट है, इकोनॉमिक्स सबका अंदर में इनबिल्ट है। मेरा घर का सर्वेंट जो है उससे हमसे ज़्यादा उसको इकोनॉमिक्स पता है, बिना पढ़े लिखे है। मैंने बहुत सारा वीडियो में बताया। मेरा कहने का मतलब यही है, please criticise, constructive criticism is good. I talk about the JNU, I know JNU well, I dealt with JNU, I dealt with so many professors in JNU because I am a technocrat. I have installed many system. मैंने बहुत सारा साइंटिस्ट से काम किया है जो बाद में रविंद्र यूनिवर्सिटी का वाइस, वाइस चांसलर हुआ, जिसमें सुभाष चंद्र बोस जिस जगह से पढ़ाई करके आया था, ये इतिहास का गवाह है। मैं जो चीज़ फिर से बताना चाहता हूँ, I know the system well, how it operates. इसके बारे में भी, जेएनयू के बारे में भी मैंने वीडियो बनाया पर्सनल लेवल में, how and what capacity I have talked while promoting my technologies. मैं ये डिबेट को थोड़ा सा लंबा नहीं खींचना चाहता हूँ, मैं इतना ही बोलना चाहता हूँ। ये इकोनॉमिक साइंस का जो nobel prize है, बहुत सारा थ्योरी आ रहा है। मैंने ये भी बताया है एक जगह में, डॉक्टर अल्फ्रेड नोबेल ने क्या बोल के गया था, वो बोल के गया था फ्री एंड फेयर सिलेक्शन होना चाहिए। उसमें कौन सा कौन सा एप्लीकेंट आते हैं पर्टिकुलर ईयर में, कैसे इवोल्यूशन होता है, उसको पब्लिक डोमेन में जानने का सबका अधिकार है। लेकिन 1968-69 में जो अब इकोनॉमिक साइंस का nobel prize लिया गया है, मैं डॉक्टर अभिजीत, डॉक्टर अमर्त्य सेन को पूछना चाहता हूँ, why this bank put an additional clause that कहाँ से एप्लीकेशन आएगा, कौन एप्लीकेंट होएगा, वो तो एप्लीकेशन आपने डाल दिया, उसको पब्लिक डोमेन में क्यों नहीं रखा जाएगा? जिसको nobel prize मिलेगा तो उसको तो हमको पता चल जाते हैं, उसके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन बाकी एप्लीकेशन कहाँ से आया है, उसमें क्लियर कार्ड एडिशनल क्लॉज क्यों डाले हैं स्वीडिश बैंक से?
नोबेल फाउंडेशन में वो डॉक्यूमेंट पड़ी हुई है, जो 50 साल में किसी का जानने का अधिकार नहीं है, जो इकोनॉमिक साइंस में पर्टिकुलर ईयर में कौन कौन एप्लीकेशन किया है। Why there is hide and seek? अगर हमको फेयर सिलेक्शन ही करना है तो इस क्लॉज को लाने का क्या ज़रूरत है? इसमें डॉक्टर अमर्त्य सेन, डॉक्टर अभिजीत, आप लोग इतने पढ़े लिखे हैं, अमेरिका में बैठे हुए हो, हम जैसे आम आदमी को थोड़ा सा समझा दीजिए तो हम भी समझ जाए, दुनिया भी समझ जाए। और जो nobel prize के बारे में इतने सारे हाइप है, आपको nobel prize के बारे में, इकोनॉमिक साइंस के बारे में आपका क्या राय है? आपको खुद नोबेल लॉरिएट समझते हो और इस बैंक का प्राइज मिला है in the name of Alfred Nobel, इस हिसाब से सोचते हो? ये स्टैंड भी आप क्लियर कर दीजिए, so that once for all ये मैटर रिजॉल्व हो जाए। नहीं तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को मैं रिक्वेस्ट करता हूँ, नोबेल फाउंडेशन को लिखे, इसको क्लियर करे। बट मेरा जितना नॉलेज एंड विजडम है, मैंने इस चीज़ को बताया है। मैंने अभी लास्ट अंत में जो चीज़ बोलना चाहता हूँ, आपका जो माइक्रो इकोनॉमिक्स, मैक्रो इकोनॉमिक्स का थ्योरी आप गरीब लोग को दोगे तो मैं भी बहुत सारे थ्योरी बताया, गरीब को आप पाँच सौ रुपया को दोगे तो वो तीन सौ रुपया का अल्कोहल में स्पेंड कर देता है। Because आप पैसा देने के बाद देखते नहीं हो जो पैसा क्या करता है, वो सोजा सीधा दारू का दुकान में जाते हैं, ठेक पे जाते हैं, जुआ का अड्डा में जाते हैं। इस तरह से गरीब को, लोअर क्लास को पैसा देने का कोई मतलब नहीं है। इससे उसको और हम लोग सोचने का दिमाग को पैरालाइज कर देते हैं सब चीज़। इससे अच्छा एक सस्टेनेबल मॉडल डेवलपमेंट के उसको काम करने का अधिकार देना है। आप काम करो, अर्न करो, वैल्यू समझो। इसी के बजाय से हमारा समाज के अंदर में ये सब फ्री बीज हो रहा है, पॉलिटिकल जो स्लोगन्स है सब फ्री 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 करने का, ये सब कहाँ से ट्रांसलेट हो रहा है? ये ट्रांसलेट हो रहा है इंटेलेक्चुअल कम्युनिटी। बीच बीच पे आप ये बोलते रहे तो पॉलिटिकल सिस्टम उसको डाइजेस्ट करता है, उसी चीज़ को आप प्रोपागेट करते रहता है। ये free concept it doesn't exist. Corona virus के टाइम में भी मैं बता रहा हूँ, वैक्सीनेशन के लिए मेरा क्लियर कट स्टैंड है, पाँच सौ हज़ार रुपये का वैक्सीन सब आदमी अपना जेब का पैसा दे सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, बड़ी साइंस नहीं है। अगर हम दारू में, अल्कोहल में, दिल्ली में देखो कितने सारे लाखों वीडियो मिलेगा कोरोना के टाइम में, दो दो हज़ार, तीन तीन हज़ार, चार चार हज़ार, पाँच पाँच हज़ार रुपया दे के एक छोटा सात सौ एम एल का दारू का बॉटल उठा के लेके आ सकते हैं। तो एक वैक्सीनेशन के लिए पाँच सौ रुपया देने के लिए तकलीफ होती है। मेरा दिमाग नहीं काम करता है, मेरा रैशनल थॉट प्रोसेस उड़ जाता है इस टाइम में जब हम अल्कोहल के साथ एक वैक्सीनेशन का बात।
अल्कोहल खरीदने के लिए सरकार स्पॉन्सर नहीं करता है। लो बाबा तुमको दारू पीने का मन हुआ तो चलो आप पाँच हज़ार रुपया देता हूँ, दस हज़ार रुपया देता हूँ, दारू लेके आओ। अभी दवाई के टाइम में इतना क्यों ह्यू एंड क्राई? मैं सरकार को यही सजेशन दिया है, अभी वैक्सीनेशन हो रहा है, वो प्रोडक्शन को थोड़ा सा बढ़ा दीजिए। एक सौ चालीस करोड़ पॉपुलेशन को आपको इंजेक्ट करना है। जैसे मेरे को एक ही टाइम वैक्सीनेशन मिला, डर के रहता हूँ भाई दूसरा वैक्सीनेशन कब मिलेगा, नहीं मिल रहा है। मेरा फैमिली के साथ हो गया, मेरा पिताजी माताजी का डेथ हो गया, इतने सारी चीज़ बोल रहा हूँ। हम भी अपना टाइम डिफरेंट जगह में मैं स्पेंड कर सकते थे। मैं सोचा चलो एक कोरोना टाइम आया, अपना थोड़ा नॉलेज विजडम दे के अगर एक को भी इंसान को इस चीज़ को समझ में आया, थोड़ा समझने का कोशिश करे, रियलिटी समझने का कोशिश करे। मैं अभी भी बोल रहा हूँ, मैं इस समाज का कोई हिस्सा तो हूँ, बट मैं इंटेलेक्चुअल नहीं हूँ। मैं इस बात को फिर से डॉक्टर अमर्त्य सेन, डॉक्टर अभिजीत को बोलना चाहता हूँ, आपको कभी भी मन है, इंडिया और वर्ल्ड ज़्यादा दूर नहीं है, आप ग्लोबल पार्टीशन में विश्वास नहीं करते हो, आप कभी भी किधर भी बोलो मैं आ जाएगा, मेरा जेब का पैसा से आ जाएंगे डॉक्टर अमर्त्य सेन, डॉक्टर अभिजीत, मेरा पर्सनल मनी से आपके पास हम आ जाएंगे। कोई भी मंच पे, कोई भी फोरम में, कोई भी डिबेट में भले हो जाए, आपको नोबेल फाउंडेशन में, स्वीडिश एकेडमी ऑफ साइंस में करा दो, हम अपना पैसा से जाएंगे। मैं क्योंकि ये इस चीज़ में विश्वास करता हूँ, सेल्फ सस्टेनेबिलिटी का बात कर रहा हूँ। मैं इंडिया को पंद्रह साल का विज़न दिया है जिसमें दस मिलियन जॉब क्रिएट कर सकता है। How entrepreneurship can build a nation. मैं सब यंग जनरेशन को यही बात करता बोल रहा हूँ, आप नौकरी के लिए तड़पते रहे तो फॉरेन कंट्री में नौकरी के लिए नहीं कोई तड़पता है। हम भी दुनिया अपना तरीका से देखे हैं। आप अपना नेशनल थॉट यूज़ करो, अपने सरकार जब फ्री एजुकेशन, एजुकेशन इंडिया में बहुत सस्ते है कंपेयर टू अदर कंट्रीज। हम हमारा टाइम में एमएससी पीएचडी किया, दस दस पंद्रह पंद्रह बीस बीस पच्चीस रुपया पर महीना का फीस देके हमने पढ़ाई किया है। It is almost free. पच्चीस रुपया में क्या होता है? पच्चीस रुपया में कुछ नहीं होता है। कॉलेज टाइम में, बीएससी के टाइम में हमारा पच्चीस तीस रुपया का फीस था। यूनिवर्सिटी में जाके सौ रुपया महीना का फीस हुआ। पीएचडी पाँच सौ रुपया हुआ। एमबीए किया दस पंद्रह बीस हज़ार रुपया में हमने एमबीए कर लिए है। बात बाकी खाने पीने जीने के लिए तो सबको जीना है तो आपको तो लगेगा, वो तो कांस्टेंट है ही। बट एजुकेशन में हम लोग इतना पैसा नहीं बियर करते हैं। आपको मान के चलो तब भी आपको एक एजुकेशन मिला है तो आप खुद भी कुछ कर सकते हो। एंटरप्रेन्योरशिप प्रोग्राम की का बात किया है। इंडिया में आपको जो टोटल आपका जो ह्यूमन रिसोर्सेस है, इंटेलिजेंट पीपल है, जो क्वालिफाइड इंजीनियर्स है, वो मिलियंस है। उससे हम अगर एंटरप्रेन्योरशिप का प्रोग्राम मैंने बताया है मेरा विजन इंडिया डॉक्यूमेंट में, मैं उसमें ज़्यादा नहीं जा रहा हूँ। अगर उसको मैंने अप्लाई करे, अगर कुछ एंटरप्रेन्योर वन मिलियन एंटरप्रेन्योर बना रहा है, वो अगर दस बीस नौकरी देता है, कितने मिलियन नौकरी आप क्रिएट कर सकते हो। गवर्नमेंट को प्लेटफॉर्म क्रिएट करना चाहिए।
इसके बाद सिमिलर है आपको मेडिकल सेक्टर में भी ये सब चीज़ हम कर सकता है। बहुत सारा फील्ड है। मैंने <clears throat> इकोनॉमी का रिफॉर्म के बारे में बात किया है, जो प्राइवेटाइजेशन के बारे में बात किया है, एयर इंडिया जैसे ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बात किया, उसको सस्टेनेबल करने के लिए मेरा बहुत सारे ऑप्शन मैंने दिए हैं कैसे उसको सस्टेनेबल कर सकता है। मैंने ये भी बताया है कैसे आपको इलेक्शन प्रोसेस को चेंज कर सकता है। इलेक्शन प्रोसेस एवरी ईयर एक लाख पचास हज़ार करोड़ रुपया पाँच साल में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया खर्चा करता है। मैंने बोला उसको मॉडर्नाइजेशन करके ऑटोमेटिक कर दोगे तो आप पचास हज़ार करोड़ में आपको कहानी ख़त्म कर सकते हो। आप लाख वन लाख करोड़ रुप वन लाख करोड़ रुपया आपने बचा सकते हो। वो पैसा जो बचे हुए है, money saving is money earning, वो पैसा आप समाज का बहुत सारे चीज़ में आप अप्लाई कर सकते हो। ये मेरा सलाह है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के। डॉक्टर अभिजीत को मेरे को थोड़ा सा बात करना है। मेरे से क्या दस पंद्रह साल आप बड़े हो गए, मेरा बड़ा भाई है ये समझ के चलो। आप इकोनॉमिक साइंस का स्टूडेंट है, मैं बायोलॉजिस्ट हूँ, मैं टेक्नोक्रेट हूँ, मेरे पास दस टेक्नोलॉजी है। मैंने बताया है मैं दस टेक्नोलॉजी से इंडिया का वर्ल्ड में इकोनॉमी में नया क्रॉप, नया डेवलपमेंट, ग्लोबल वार्मिंग के ऊपर बहुत सारा चीज़ मैंने डेवलप किया, ओन टेक्नोलॉजी है जिसमें नया क्रॉप प्रोडक्टिविटी करके हमने अगर यूज़ करे, यूज़ कर रहा है, मैंने कम से कम तीन चार हज़ार साइंटिस्ट के साथ इंटरेक्ट कर रहा हूँ। इंडिया में ग्लोबली सत्तर इंस्टीट्यूट में हमने काम किया है। ये सब सिस्टम सिमुलेशन मॉडल का अंदर में आता है, हमने खुद डेवलप किया, बहुत सारे जगह से मैंने सीखा है, सीखने के बाद ये सब एस्टेब्लिशमेंट किए हैं। मेरा सिंपल कहने का मतलब यह है, ये टेक्नोलॉजी अगर ये मॉडल यूज़ करे, साइंटिफिक ऑलरेडी यूज़ कर रहा है, उससे काफ़ी सारे क्रॉप प्रोडक्टिविटी डेवलपमेंट हो रहा है, नया वैरायटीज़ हो रहा है जो ग्लोबल वार्मिंग को काउंटर करने के लिए किया है। मैंने पूरा इतिहास सौ साल का पढ़ा है, जितने को nobel prize मिला ऑन ग्लोबल वार्मिंग, मैंने सब कुछ देखा है, जैसे एल गोर को, डॉक्टर आर के पाचौरी को, बाकी सारे साइंटिस्ट, कार्बन टैक्स के बारे में बताया, मैं बाद में ये सब बात करेंगे। मैंने हर एक थ्योरी को अप्लाई किया है, मैं एनिमल बिहेवियर को स्टडी किया है, कैट मॉडल के ऊपर, इमोशंस के ऊपर स्टडी किया, ऑक्शन थ्योरी के ऊपर मैं थोड़ा स्टडी कर रहा हूँ। हर एक चीज़ को कंपाइल करके एक सस्टेनेबल मॉडल मैं देना चाहता हूँ। ये मेरा विजन है, इसमें कोई माने नहीं माने उससे मेरे को कोई लेना देना नहीं है। आप आईजेपल लैब ने किया है, मैं आपका बात में आता हूँ, आपको nobel prize मिला, आप दो हज़ार दो तीन चार साल में आईजेपल लैब ने आपने एस्टेब्लिश किया, पॉवर्टी एलिवेशन लैब आपने एस्टेब्लिश किया, बहुत अच्छी विजन है। पॉवर्टी एलिवेट भी हो सकता है, लैब इरेडिकेशन होता है लैब का अंदर से, आप सोच सकते हो, बहुत बड़ी बात है। आपका सोच मैंने सब कुछ पढ़ा वेबसाइट पे, आपको nobel prize भी मिला है दो हज़ार अठारह उन्नीस में आपको nobel prize मिला। आपने माइक्रो इकोनॉमिक्स, मैक्रो इकोनॉमिक्स के ऊपर काम किया है, आपने बंधन बैंक के ऊपर काम किए हैं, बहुत अच्छी बात है, सब कुछ कर लिए है आपने। मेरा कहने का मतलब आप जो आईजे पर लैब किया है, वो लैब का आपने फाउंडर मेंबर है आप, आपका वाइफ है।
आप एक सिंपल सा बात बता दो, उसका फाइनेंस कहाँ से आते हैं? उसका फाइनेंस मैं बताता हूँ कहाँ से आता है। आपको Mandela gate Bill Gates foundation से आता है, यूके से आता है, ऑस्ट्रेलियन एम्बेसी से आता है। मिलियंस ऑफ डॉलर आपने जो फाउंडेशन के नाम पे आपने इकट्ठा किया है, उसी से आप ये ऑर्गेनाइजेशन चला रहे हो। मेरा सिंपल सवाल है, आपका ये ऑर्गेनाइजेशन का सस्टेनेबिलिटी क्या है? आप सेल्फ सस्टेन नहीं हो। ये फंडिंग आपने ये बेगिंग पॉलिसी से, मेरा कहने का मतलब I am using because I made a video, I want to keep this begging philosophy. आप बेगिंग फिलोसॉफी से डिफरेंट इंडस्ट्री हाउस से आपने इसको लेके आया। आप कैसे लेके आया? आपका वेबसाइट में आप देख लो, आपने मार्केटिंग, सेल्स ये सब आदमी रखे हैं, बिजनेस एनालिस्ट रखे हैं। आप आईजे पॉल फाउंडेशन अगर ह्यूमैनिटी के ऊपर काम कर रहा है, गरीबी हटाने के लिए काम कर रहा है, तो आपको मार्केटिंग सेल्स पर्सन का क्यों ज़रूरत है जिसका महीना का सैलरी डेढ़ डेढ़ लाख, दो लाख, तीन लाख रुपया? तो आप फाइनली क्या चाहते हो? आप ये चाहते हो आपको आईजे पॉल फाउंडेशन को बचाने के लिए आपको सेल्स मार्केटिंग आदमी का ज़रूरत है, बिजनेस एनालिस्ट का ज़रूरत है, जो बड़े-बड़े इंडस्ट्री हाउस, बड़े-बड़े कॉरपोरेट हाउस, डिफरेंट गवर्नमेंट से पैसा इकट्ठा करके आईजे पॉल फाउंडेशन में डाले, उसको सस्टेनेबल करे। ये फिलोसॉफी हमको अभी भी नहीं समझ में आया है। अगर IJ Paul foundation it's holistically ये लोग काम कर रहा है, देर इज़ नो नीड, इसके ऊपर ज़रूरत नहीं है ये उसको अंदर में मार्केटिंग सेल्स एक्टिविटीज़ चले। आपने बोला दस पंद्रह बीस हज़ार माइंड्स को आपने ट्रेनिंग देते हो कैसे पॉवर्टी एलिवेशन में ये लोग काम कर सकता है। आपने माइक्रो मैक्रो इकोनॉमिक्स में विलेज लाइफ के ऊपर काम किया, हमें कोई तकलीफ नहीं है। मेरा तकलीफ इस बात का है, आपका फंडामेंटल जो फिलोसॉफिकल अंडरस्टैंडिंग है एक ऑर्गेनाइजेशन एस्टेब्लिश करने के लिए उसको फाइनेंस के बारे में, you could have made it is a charitable organization और समथिंग लाइक that. चैरिटी जैसे डोनेशंस आता है डिफरेंट थे या किसी का मन हुआ दिया, बट आपने डिलीबरेटली मार्केटिंग वाले बंदा जिसको सैलरी दे के रखा, मेरा एलर्जी उधर ही है, मैं आपको सीधी सीधी बात कर रहा हूँ। एलर्जी इस बात का है, उसमें मार्केटिंग का रोल क्या बनता है, उसको सैलरी भी कितना है आप देख लो। अगर किसी को साल में तीस लाख रुपया, पैंतीस लाख रुपया सैलरी दे रहे हो, मतलब कोई आलतू फालतू बच्चे को नहीं रख रहे हो। मेरे को वो भी मालूम है इस लैब का कौन सा सीईओ है, उसका सब कुछ मालूम है, मैं डिटेल में नहीं जाना चाहता हूँ। Doctor Abhijit and your respected wife and other friends and colleague जिसको nobel prize आपको मिला है, आपको nobel prize कोई छीन छीन नहीं ले रहा है, हम भी नहीं छीन रहा है, लेकिन आप इंडिया में आते हो, सिस्टम को क्रिटिसाइज करते हो, ये मेरे को थोड़ा सा तकलीफ़ होती है। तकलीफ़ इस बात का होती है जब खुद का देखना होता है। आपको पता है आईजीएफएल फाउंडेशन का, पॉवर्टी एलिवेशन लैब का आपने कहाँ से फंडिंग लेना है। आप इंडिया को भी थोड़ा सा पॉजिटिव सलाह दीजिए कैसे करना है। आपका भी सिमिलर स्टैंड, आपका जो सरकार ने सी ए एन आर सी का जो कर रहा है, आपका स्टैंड क्या है? आप विरोध करते हो, आप नेशनलिस्ट हो और आप खुद को ये दुनिया का हिस्सा सोचते हो। सब इंसान सोचते हैं दुनिया का हिस्सा है, लेकिन आप देश के बारे में, इंडिया के बारे में क्या सोचते हो, मैं इसे जानना चाहता हूँ। मैं ज़्यादा कुछ और बोलना नहीं चाहता हूँ। जो आपका थ्योरी का, जो आपने इंसेंटिव का बारे में बात किया गरीब का, मैं इसका विरोध में हूँ, मैं नहीं देना चाहता हूँ गरीब लोग को। मैं पर्सनल लेवल में ये सब दे चुका हूँ, मैंने देख चुका हूँ जैसे पर्सनल लेवल में किसी को इंसेंटिव देते हो बिना काम में, उसको कैसे मिसयूटिलाइज करता है एक समाज, तो दूसरी बात है। आप ही से हम सीख के आज बड़ा बड़ा स्लोगन तैयार किया है, स्लोगन सबको फ्री कर दो, सबको फ्री कर दिया तो देश कैसे चलेगा। अगर हम सो रहे हैं, मेरा नेबर सो रहा है, नेबर का नेबर सो रहा है, सब सोच रहा है सुबह में नाश्ता हो जाएगा, सुबह में खाना आ जाएगा, लंच हो जाएगा, डिनर हो जाएगा, लेकिन करेगा कौन? हमारा सर्वेंट भी ऐसा ही सोचेगा सब कुछ चला जाएगा तो कैसे चलेगा। लेकिन आपका स्टैंड क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। फाइनली जो बात हम बोलना चाहता है बहुत सिंपल है। अभी इंडिया में जो इलेक्शन हो रहा है, आप ही का स्लोगन लेके हम लोग काफ़ी सारे चीज़ कर रहा है, ये फ्री बीज का बात कर रहा है, उसी का माउथ पीस है पॉलिटिकली ये सब चीज़ दिखा जाता है। नाम करने के मैं नाम नहीं लेना चाहता हूँ। ये फ्री बीज कॉन्सेप्ट कितना डेंजरस है, कितना घातक है, ये तो बात का बात ही बताएगा। सब पढ़े लिखे इंसान, अभी डॉक्टर अभिजीत, डॉक्टर अमर्त्य सेन, आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन का नौकरी के लिए जो ट्वेल्थ स्टैंडर्ड का ज़रूरत होता है, पीएचडी का एप्लीकेशन पड़ रहा है, बीस बीस हज़ार, पच्चीस पच्चीस हज़ार एप्लीकेशन है। आपका क्या राय है, आप कैसे चाहते हो एक पीएचडी वाले आदमी म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन में सफाई कर्मचारी हिसाब से काम करे? मेरा बहुत सारे दोस्त है जो स्टैटिस्टिक्स में एमएससी करके, इकोनॉमिक्स तो बहुत छोटा सा सब्जेक्ट है, स्टैटिस्टिक्स का सब्जेक्ट में जाके पोस्ट ऑफिस में अभी भी स्टैम्प चिपका रहा है। आप चाहते हो इसी चीज़ करें, आप समाज बदलने का जब बात होता है, आपका आशीर्वाद जिसको बोलते हैं, आशीर्वाद in the same knowledge and wisdom का बात कर रहा है, वो चीज़ आप लाओ। बोलना है क्या चल रहा है सोसाइटी में, बहुत बहुत सारे क्वालिफाइड आदमी एक छोटा सा नौकरी के लिए बैठा हुआ है जो स्कोप नहीं है। कैसे स्कोप क्रिएट कर सकते हो? मैंने जैसे बताया है, इतने सारे साढ़े छः घंटा का वीडियो आपको चाहिए तो मैं आपको ईमेल आईडी दी, इसीलिए आपने ईमेल आईडी शायद नहीं रखा है अपना वेबसाइट में, ये सब चीज़ आपने पब्लिक डोमेन में नहीं हो। हो सकता है बचने के लिए सब चीज़ नहीं है। अगर कोई email ID, personal email ID है, अगर ये वीडियो देख रहे हो, आप ईमेल आईडी दीजिए, आपको टैग करवा देता हूँ। जैसे प्राइम मिनिस्टर आपका ऑफिस में मैंने टैग करवाता हूँ। मेरा डर कुछ नहीं है, कुछ इसमें आपको डर क्या है?
सच बोलो सब बोला है, विजडम रविन्द्रनाथ ने बोला है, एक ही चीज़ है, आप सच बोलते रहो। सच बोला ठीक है, आप, आपको हिसाब से, किसी का हिसाब से हो नहीं सकता है सच, लेकिन सोचने का तो अधिकार है। सच बोला, इंसान गाली देता है, हम गाली नहीं देता है। गाली मैं इसलिए नहीं देता है जो गाली मेरे को नहीं देना आता है, गाली सबको देना आता है, अच्छे अच्छे गाली। मैं छोटी सी बात करके मैं ज़्यादा डिबेट में नहीं जाना चाहता हूँ। हम अभी इंडिया के अंदर में जो नेशनलिज्म का धंधे पे आके हमने अभी उसको फ्रैगमेंट, नेशनलिज्म, अगर कोई नेशनलिस्ट है कैसे उसको माइक्रो इकोनॉमिक्स का आधार पे उसको बहिरागत हिसाब से ट्रीट किया जाता है, उसका मैंने थ्योरी में आता हूँ। अभी हम लोग जैसे हम बंगाल का बाहर रहता है, ऐसे millions of Bengali they are living outside Bengal because there is no job, कोई जॉब नहीं है तो क्या करे उधर इंजीनियर जाके, उधर जाके घास तो नहीं काट सकता है, घास काटने के लिए उसका भी क्लास है। मैंने सोशलिज्म का बात किया, कम्युनिज्म का बात किया, वो सब करने के लिए बहुत है। अगर आप इंटेलेक्चुअल है, आपने इंजीनियरिंग किया है, डॉक्टरी किया है, आपको अच्छा प्लेटफॉर्म मिलना चाहिए सेवा करने के लिए। तो ऐसे मिलियंस ऑफ बंगालीज बंगाल का बाहर डिफरेंट स्टेट पे चला गया, अब्रॉड में चला गया, बहुत सारे जगह में चला गया। मैं ब्रेन ड्रेन रोकने के लिए बोला, जो आईआईटी एस्टेब्लिश किया उसको मैंडेट के बारे में बात किया, जो आईआईटीएंस बाहर चले जाते हैं कि एचआरडी मिनिस्ट्री जब आईआईटी बनाया था उसको क्या कारण था वो भी मैंने बताया। मैंने सरकार को भी सलाह दिया है जो अभी उस चीज़ को देखना चाहिए देश का डेवलपमेंट के लिए। अगर आप कंट्री के बारे में नहीं सोचते हो और पूरा दुनिया को अपना घर सोचते हो, जिधर अच्छी पैसा मिलता है उधर चले जाते हो, ये कोई अच्छी लक्षण नहीं है जो देश सेवा के लिए। आप अपना देश को, मैं नारायण मूर्ति को रिस्पेक्ट करता हूँ, रतन टाटा को रिस्पेक्ट करता हूँ, आज हम प्रेम जी सर को रिस्पेक्ट करता हूँ। इस देश पर रह के अपने कंपनी एस्टेब्लिश करके ये सब चीज़ किया है। मैं ये नहीं सोचता हूँ गूगल का सीईओ का कितना सैलरी मिलता है, माइक्रोसॉफ्ट का सीईओ को कितना सैलरी मिलता है, वो इंडियन है कि नहीं है, वो मेरा इंटरेस्ट है नहीं। इतना पैसा का ज़रूरत नहीं होता है एक इंसान को जीने के लिए। एक इंसान को कैलिबर डिसाइड नहीं होता है आपको कितना पैकेज मिलता है। मैं किसका बात कर रहा हूँ वो भी मैं बता दिए है। मैंने बहुत सारा जगह में बहुत सारा बात की है, इसको वैल्यूएशन करने का ज़रूरत है, टाइम आया है। सिमिलर हो डॉक्टर अमर्त्य सेन, डॉक्टर अभिजीत, इंडिया आपको बहुत सारे जगह में प्लेटफॉर्म दिया जाता है। आप गाली नहीं दे के क्रिटिसाइज नहीं करे कि अपना बात बताओ। हो सकता है आपका थ्योरी जो आपने माइक्रो इकोनॉमिक्स मैक्रो इकोनॉमिक्स से बात किया है उसके ऊपर दूसरा सोच दे सकते हो। ज़िंदगी में बहुत सारा बड़े बड़े आदमी अपना ज़िंदगी का अंत पे जाके बोलता है हमने ज़िंदगी में जो भी किया है बर्बादी चीज़ किया है, कोई भी चीज़ नहीं किया। ये इतिहास का गवाह है, आप बायोग्राफी पढ़ोगे समझ में आएगा। ऋषि अरविंदो को nobel prize नहीं मिला, डॉक्टर अभिजीत को मिला है। महात्मा गांधी को nobel prize नहीं मिला, डॉक्टर अभिजीत को मिला, डॉक्टर अमर्त्य सेन को मिला है।
ऋषि अरविंद को क्यों नहीं nobel prize मिला? Because he is a nationalist. Oh right, he is a nationalist, that's why he has not got the Nobel Prize. तो नेशनलिस्ट को कभी nobel prize नहीं मिलता है, कम्युनिस्ट को मिलता है। अगर मैं कंपेयर करूँ ऋषि अरविंद से डॉक्टर अमर्त्य सेन, डॉक्टर अभिजीत को, अगर मेरे, मैं मेरा हिसाब से दिमाग से अगर मार्क्स देने लागू, डॉक्टर ऋषि अरविंद को 98 मिलेगा, हो सकता है आपको 3-4 परसेंटेज मिलेगा। समाज का एंगल से इंटेलेक्चुअलिज्म तो सब कर लेता है। मैं टैगोर के ऊपर बहुत सारे बात किया है, टैगोर को बहुत बड़े पोएट है, मैंने बताया है टैगोर अगर डब्ल्यू बी येट्स टैगोर का गीतांजलि का कलेक्शन में अगर नहीं लिखते थे उसको nobel prize नहीं मिलते थे। इंट्रोडक्शन, आप पोएट्री को बांग्ला से इंग्लिश में ट्रांसलेट नहीं करता हो। फर्स्ट ऑफ ऑल पोएट्री कोई क्रिएशन कोई ट्रांसलेशन होता ही नहीं है। डब्ल्यू बी येट्स लिख दिया, ठीक है, टैगोर को 1913 में nobel prize मिला, इज्जत है जो Bengali, I respect him. But Rabindranath Tagore का जो फिलोसॉफिकल आइडियोलॉजिकल जो है, रविन्द्रनाथ खुद को डिसाइड नहीं कर पाया अपना ज़िंदगी में। वो मार्क्सिज्म में बिलीव करते थे और लेनिनिज्म में बिलीव करते थे और कम्युनिज्म में जो है सोशलिज्म में, और he is a true nationalist और यूनिवर्सल थिंग, दैट्स वाई वो नॉलेज एंड विजडम को बताया है, और knowledge and wisdom should be boundaryless, but what about the individual. इसीलिए टैगोर फ्रीडम मूवमेंट में ज़्यादा पार्टिसिपेट नहीं कर पाए। नाइट उपाधि भी एक्सेप्ट किया है। नाइट उपाधि एक्सेप्ट करने के बाद 1905 फाइव में जब पार्टीशन ऑफ बंगाल हुआ उसको रिजेक्ट भी किया है। It is a conflict. Again, I am trying to tell everybody that one need to see how you perceive Tagore. I am not talking about Tagore's literature, it's a fantastic literature. But individually political identity, society के अंदर में टैगोर का पॉलिटिकल आइडेंटिटी क्या है। देखिए सेम आदमी 1905 साल में जब बंगाल का, बंगाल बिहार उड़ीसा में लॉर्ड कार्जन ने डिवाइड कर रहा है, उसका विरोध में अपने नाइट जो ब्रिटिश ने दिया है उसको छोड़ रहा है। इसका मतलब उसको पता है ब्रिटिश सिस्टम क्या है, उसको मालूम है, ब्रिटिश राज पे भी रहना है। सिमिलर वे गांधी जी भी वही सिस्टम से है। ब्रिटिश के साथ कभी रविन्द्रनाथ टैगोर जेल पे नहीं गया है, महात्मा गांधी बहुत कम टाइम के लिए जेल के गया है। ये सब चीज़ फिलोसॉफिकल अंडरस्टैंडिंग करने का। लेकिन सुभाष बोस को because he was a true nationalist उसको आउट किया गया है। तो एक नंबर, पहले नंबर एनिमी ब्रिटिश का है सुभाष चंद्र बोस, बाकी तो वायलेंट है, विनय बादल, दिनेश, खुदीराम, उसको फांसी में लटका दिया। लेकिन सुभाष बोस के आईएएस छोड़ के देश सेवा के लिए आए थे। 1934-35 में त्रिपुरी कांग्रेस में जो कांग्रेस में हुआ, इलेक्ट हुआ था, लेकिन उसमें महात्मा गांधी ने पट्टोबिया सीतारामैया का लगाया, उसको हराया। हराने के बावजूद भी सुभाष बोस छोड़ के क्यों?
उसको कांग्रेस का प्रेसिडेंट नहीं बनाया, क्यों दल छोड़ के उसको खुद का पार्टी फॉरवर्ड ब्लॉक डेवलप किया है। वो इतिहास में जाने का मैं सबको बात कर रहा हूँ। इसको कोरिलेशन करने का आज जरूरी है इस बात का जो सुभाष बोस को हम इतिहास जो नेग्लेक्ट किया है। क्यों सुभाष बोस का जो प्लेन क्रैश का कहानी, उसके बदले में मैंने दो घंटा का वीडियो बनाया, जो प्लेन क्रैश का जो कहानी जो हाइपोथेटिकल है उसके बारे में भी हमने बात की है। कैसे इंडिया को फ्रीडम एट द मिडनाइट करके लॉर्ड माउंटबेटन सब मिलके जो पार्टीशन किए हैं, उसका इतिहास क्या है जानने का है। मैं डॉक्टर अभिजीत, डॉक्टर अमर्त्य सेन को इसी बात पे आने के लिए बोल रहा हूँ। ये होलिस्टिकली आपको देखना चाहिए। समाज के ऊपर हम अगर बदलना, बदल करना है, बदल डालना है, इसको सोचना है, हमको डीपर एनालिसिस का ज़रूरत है आज का इतिहास में। आज का इतिहास रिराइट करना है। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी का क्या रोल रोल है, ये सब चीज़ को हमें जानने का कोशिश कर रहा हूँ। मैं अंत पे एक छोटी सी चीज़ बोल के ये वीडियो ख़त्म करना चाहता हूँ। मैंने इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में बताया है, मैंने डॉक्टर बाबा साहब अम्बेडकर आम्बेडकर के नाम भी बताया है, वो कॉन्स्टिट्यूशन का चेयरमैन था। देखिए, हर एक इंसान अपना लाइफ पे कुछ भी चीज़ करता है, जो सेंसिबल पर्सन है ऐसा ही नहीं करता है। डॉक्टर आम्बेडकर जब 1949 में चेयरमैनशिप के डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद में साइन किया था, मैंने जो चार बात किए हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है, 164 आर्टिकल, आपका लैंड रिफॉर्मेशन एक्ट, बाकी आपका यूनिफॉर्म सिविल कोड और आपका रिजर्वेशन, ये सब कुछ वो लिख के गया था। मेरा कहने का मतलब यही है, डॉक्टर आम्बेडकर को फुल नॉलेज थे इस चीज़ का, उसको पता भी था इसका क्या कॉन्सिक्वेंसेस होने वाला है। ये कोई कंस्पिरेशन थ्योरी था और एडिशनल प्रेशर था और उसको फुल फ्रीडम दिया गया था उसको कॉन्स्टिट्यूशन लिखने के लिए। इस चीज़ का ज़रूरत, बहुत सारा क्लॉज का ज़रूरत नहीं था, specially 164 the reservation. Reservation lower class में वो भी टेम्पोरेरी था, जैसे आर्टिकल 370, आर्टिकल 370 अभी एबोलिश हो गया, बहुत अच्छी बात, बहुत अच्छी बात है, इसको एबोलिश हो गया, इसको ज़रूरत नहीं था, वो भी टेम्पोरेरी प्रोविज़न था। अभी मेरा कहने का मतलब यही है, वो नहीं है, अभी बोल रहा हूँ मैं रिलीजियन में आ रहा हूँ। रिलीजियन में डॉक्टर आम्बेडकर सर ने लास्ट ज़िंदगी में वो बौद्ध धर्म ग्रहण किया था।
गौतम बुद्ध का जो फिलोसफी है उसको अडॉप्ट किए थे। हमारा हिंदुज़म के साथ बौद्धिज्म का फिलोसॉफिकल कुछ अंडरस्टैंडिंग बहुत सारा चीज़ कॉमन है, लेकिन बहुत सारा चीज़ जो चीज़ बौद्धिज्म नहीं मानता है फॉलो करते हैं, जो हिंदुज़म नहीं मानता है, लेकिन वो कन्वर्ट हो गया। मेरा ये कहने का मतलब यही है, जो यूनिवर्सल फिलोसॉफी ऑफ लाइफ किया है, इंसान धर्म चेंज ऐसे ही नहीं कर लेते हैं, कोई कंपल्सन से नहीं कर लेते हैं, जैसे मॉडर्न डे में होता है, क्रिश्चियनिटी में होता है। ये हमको सब कुछ मालूम है कैसे होता है, क्यों नहीं होता है, जो फिलोसॉफिकली क्रिश्चियनिटी कैसे इसको एक्सरसाइज किया है। But in case of doctor B R Ambedkar, what made him to change from one philosophy to another philosophy, that is Buddhism, from Hinduism to Buddhism, ये बहुत सोचने वाली बात है। इसके बाद डॉक्टर अभिजीत, डॉक्टर अमर्त्य सेन को मैं इतना ही रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ। अब इंडिया में पॉलिटिकल सिस्टम में जो चल रहा है, जो करप्शन चल रहा है, ये चंदा कलेक्शन का जो करप्शन चल रहा है, ये सब चीज़ जो फ्री बीज का नाम पे बहुत सारा पॉलिटिकल पार्टीज, आइडियोलॉजी, इतना सारा चीज़ करप्शन करते रहता है, इतना सारे चीज़ कमीशन में चल रहा है। This is a great danger for democracy, I feel. I wish to know what is your opinion. So I wish ये वीडियो बहुत लंबा नहीं खींचा, मेरा वीडियो बहुत लंबा हो जाता है, इस कारण से मैं कभी कोई स्क्रिप्ट नहीं रखता हूँ। अगर डॉक्टर अभिजीत को इस बात में सही लगे, बीइंग एज ए बड़ा भाई, Amartya Sen is very older to me, मेरा पापा से भी बड़े हैं, मैं आपको इज्जत करता हूँ, आपको किताब बहुत प्यार से पढ़ता हूँ। आज क्रिटिसाइज कर रहा हूँ, people say that you are criticising, criticise कर रहा है, मैं कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म कर रहा हूँ, बिकॉज मैं साइंस छोड़ के, अपना सब कुछ छोड़ के जब कोई चीज़ में टाइम दे रहा हूँ, इसका मतलब मेरा समाज को जानने का है, because you are the torch bearer of this society. अगर टॉर्च राइट टॉर्च ले रहा है और रॉन्ग टॉर्च ले रहा है हाथ पे, ये भी जानने का हमारा अधिकार है। मैं ऐसे अंधे नहीं हूँ जो कोई भी चीज़ हमारे ऊपर पकड़ा देंगे तो मैं उसको लेके चलते रहेंगे। ये फिलोसॉफी हम, बिकॉज हमारा खुद का रैशनल थिंकिंग है। मैंने जैसे टैगोर के बारे में बताया, टैगोर ज़िंदगी भर नेशनलिज्म और होल यूनिवर्सलिज्म के ऊपर, ये फिलोसॉफी के ऊपर बढ़ते रहा है। टैगोर बहुत सारे चीज़ में, जैसे आप वोमेन के ऊपर टैगोर का क्या कंसेप्ट है, मैं वो डिफरेंट बात आएंगे, how Tagore use to see women, उसका बहुत सारे क्रिटिसिज्म है, वो मैं बात पे आएंगे इस वीडियो में। मैं ज़्यादा इतिहास बहुत लंबा है, हमारा इतिहास जैसे कॉकटेल जैसे है, ये न्यूरल नेटवर्क जैसे है, कैओस थ्योरी जैसे है, कोई भी चीज़ में आप जाओगे तो आपको कोरिलेशन करना मुश्किल होता है। हिस्ट्री, फिलोसॉफी, साइंस, आर्ट, 2000 साल का इतिहास इकट्ठा करेंगे तो आपको इसको कोरिलेट करके एक जगह में पहुंचाना मुश्किल है। जैसे मैंने कोरोना के बारे में बताया, मैंने सब कुछ बताया जो चीज़ है, first world war, second world war, gulf war को एनालिसिस करके बताया। इस जो बायोलॉजिकल वार हो रहा है आज से तीस साल पहले मेरा पोइट्री में मैं बोल के गया, कैसे बोल के गया, सब कुछ किया। जो बायोलॉजिकल वार हो रहा है ये आर्टिफिशियली हमको समझ में नहीं आ रहा है, लेकिन मैं उसको चीज़ को एक एक चीज़ को खोल के मैंने बताया। वो वीडियो है, किसी का इंटरेस्ट है देख सकता है। मैं वीडियो और बढ़ाना नहीं चाहता हूँ। Once again I should thank everybody that God has given me और Buddha has given me this opportunity to sit in a place, जिसको ये अपॉर्चुनिटी बहुत सारे आदमी को नहीं मिलता है, to give a voice, a democratic voice दिए है बोलने के लिए। हमको prime minister of India, UN तक पहुंचाने के लिए अधिकार दिए है। बट बिकॉज मैं जो सोचता हूँ, मैं इसको हंड्रेड परसेंट सोचता हूँ, हंड्रेड एंड फिफ्टी परसेंट सोचता हूँ, मैं जो बोल रहा हूँ बहुत कॉन्शियसली इसको बोल रहा हूँ, तो मेरा कॉन्शियसनेस एंड विजडम को मैं एक्सप्रेस करना चाहता हूँ। इसमें हमारा कोई डरने का कोई नहीं है और किसी का खतरा भी नहीं है। तो मैं कोई नेशनल फ्लैग जलाने वाला आदमी नहीं हूँ, नहीं तो कोई कोरोना वायरस है किसी को इन्फेक्ट कर देंगे वो भी नहीं हूँ। मैं ट्रू नेशनलिस्ट हूँ, मेरा आइडिया आइडियोलॉजी के ऊपर होता हूँ। मैं क्वेश्चन करना है तो किसी को भी क्वेश्चन कर सकता हूँ, आंसर देना नहीं देना आपका बात है, एक डायस पे आना नहीं आना है आपका बात है। अगर अपॉर्चुनिटी मिलेगा आएगा, जरूर आएंगे, बात करेंगे। Once again take care everybody, that be safe during corona time. I am in also isolation zone, so my mind lab is my home for few months. I am working 24/7. My father died. Till I am not able to digest, my father has died on COVID. So those are very, very shocking thing that is again roaming in my mind, that how this can happen. Then I told Corona COVID-19 virus killed my parents. I want to see who is the enemy, who have killed. That's why I don't believe that they are the COVID-19 virus is a missile, they are the murderer. I want to say the whole world, we should trace who is the murderer. I have told who is this. Globally उसको इस बात को रखना है। अगर पर्टिकुलर कंट्री और कोई कर रहा है उसके ऊपर हमको पॉलिटिकली प्रेशराइज करके ग्रेटर थ्रेट को रोकने के लिए, कल अगर हम अभी नहीं रुके, अगर ग्रेटर थ्रेट आए उसको हम रोक नहीं पाएंगे, ये ह्यूमैनिटी बर्बाद हो जाएगा। जो चीज़ मैं सोचता हूँ, जैसे मैं डिवास्टेटेड हूँ मेरा पेरेंट्स चले जाने के बाद, क्योंकि वो लोग काफ़ी सुस्त थे, तो आर्टिफिशियल कोरोना अगर किसी को लेके गया, बॉडी भी नहीं मिला, जैसे इमोशनल बात है, वो भी मैं वीडियो बनाया, जो बॉडी देना चाहिए तीन दिन चार दिन आप रखो, फ्रीजिंग का पैसा लो। मैं बायोलॉजी का स्टूडेंट हूँ, कोरोना बॉडी से जब सब मर जाएगा तो बॉडी को दे दो, ये मेरा पापा मम्मी है, वो बॉडी मेरे को मिलना चाहिए। ये स्टेट का कोई प्रॉपर्टी नहीं है जो हम बार बार ये चीज़ बता रहा हूँ। आप ज़िंदगी भर तो स्टेट तो कोई इंडिविजुअल को देखते नहीं है, उसको नौकरी मिला नहीं मिला, किसी को मरने के बाद आप कोविड का बजाय से भय से उसको बॉडी उठा के दूसरी जगह में जला देते हो। क्या जब जिंदा रहता है सोचते नहीं हो तो अभी आप पॉलिटिकल पार्टी का जो अनाउंसमेंट आता है मरने के बाद भी सड़क में पैसा पहुंचाएंगे। मैं इसके लिए बोलता हूँ I am a rational thinker. मैं डिबेट को ज़्यादा खींचना नहीं चाहता हूँ, खींचना है किसी को मन है, मैं दस घंटा का वीडियो बना सकता हूँ, एक एक चीज़ को मैं एनालिसिस कर सकता हूँ, मैं नहीं जाना चाहता हूँ। I am happy the way I am. मेरे साथ मेरा पापा मम्मी को जो किए है सरकार, सही चीज़ नहीं किया। सरकार के पास फ्रीजिंग सिस्टम नहीं है, कौन सा डेमोक्रेसी हम चला रहा है जो आप एक फ्रीजिंग सिस्टम नहीं रख सकते हो, बॉडी देने के लिए सही तरीका नहीं कर सकता है। आप एक डेड बॉडी किसी का बाप माँ का होता है, उसमें इमोशनल अटैचमेंट रहता है। फ्रीजिंग का पैसा लो, कितना पैसा चाहिए आप ले लो, आपको फ्रीजर चाहिए फ्रीजर रखो, उसका चार्ज ले लो, आप फ्री में कुछ नहीं करना है, लेकिन पॉलिटिक्स नहीं करना है। अगर सत्तर अस्सी साल कोई जी के रहता है, सरकार क्या देता है उसको? नौकरी नहीं देता है, कुछ नहीं देता है, वो अपना तरीका से वो जीता है इंडिपेंडेंटली। जैसे रविन्द्रनाथ को टैगोर मिला, सोसाइटी से उसको कुछ नहीं मिला है, ये बात तो सही है ना। आज रविन्द्रनाथ हमारा है, रविन्द्रनाथ हमारा है, रविन्द्रनाथ हमारा है, इसको लेके क्या करना है? रविन्द्रनाथ अपना तरीका से स्ट्रगल किया है, मैंने बोला है उसका जो कॉन्फ्लिक्ट है, अपना जमींदार फैमिली से बिलोंग करता है, इसके बाद वो कम्युनिज्म फिलोसफी में विश्वास करना चाहता है, फिलोसफिकल इंटरप्रिटेशन द्वंद में सारा जीवन जिंदगी भर वो भोग चुका है, वो अपना तरीका से जिया है। जितने सारे नोबेल लॉरिएट का बायोग्राफी साइंस से पढ़ लो, इंडिविजुअल कैपेसिटी से आया है। साइंस कोई सोसाइटी नहीं बोला जो आप भाई आपको आप nobel prize मिलोगे आज से तुमको फीड करता हूँ, इस तरह से नहीं होता है। आज इतना सारा चीज़ मैं बता रहा हूँ, इंडिया में जो राइट पीपल राइट इंटेलेक्चुअल है, हम उसको इज्जत नहीं देते हैं। हम फालतू चीज़ों में टाइम बर्बाद करते हैं, हाइप करता है। इसको रोकना चाहिए, रियलिटी में आना चाहिए, वी रियलिटी रियलिस्टिक ढंग से उसको सोचना चाहिए, प्रैक्टिकल अप्रोच होना चाहिए, इमोशंस हटा देना चाहिए। जैसे आर्टिकल 164, अगर आप डेमोक्रेटिकली इलेक्ट होके नहीं आया, आप इमोशंस का बात करते हो, ह्यूमैनिटी का बात करते हो, लॉजिक का बात करते हो, मोरालिटी का बात करते हो, मैं अगर हार गया मेरा क्या मोरालिटी रह गया, मैं फिर आके चीफ मिनिस्टर बन जाऊँ, देश का प्राइम मिनिस्टर बन जाओ, आर्टिकल 164 का बैकडोर एंट्री देके। नहीं नहीं नहीं, मैं ये सब चीज़ करने नहीं वाला। मैं कोई भी देश का प्राइम मिनिस्टर मेरे को अगर आज बोलेगा भाई बिना इलेक्ट में तुमको देश का प्राइम मिनिस्टर बना रहा हूँ, मैं बोलेगा थैंक यू वेरी मच. अगर मेरे को पॉलिटिक्स करना है, मैं आएंगे, फाइट करेंगे, जीतेंगे। अगर मेरे को पार्टी ने इलेक्ट किया है, मैं जाके करेगा। ये सब चीज़ नहीं करने वाला हूँ मैं। I am a strong believer of certain things. मैं इतना ही समझता हूँ, आपका प्रैक्टिकल लाइफ पे बिलीव नहीं करोगे उस चीज़ को कोई मतलब नहीं है। संत और मर्डर के मर्डरर के अंदर में फ़र्क नहीं। एक संत होता है, एक फिलोसोफर होता है, एक जगह में बैठ के अच्छी बात करते हैं, हम सुनते हैं। अगर मैं इस संत की जगह में एक मर्डरर को बैठा दूँ, उसको बैकग्राउंड में दस बीस मर्डर कर चुका है, वही फिलोसॉफी वो बताए, आप उसको एक्सेप्ट करोगे नहीं करोगे? मैं इस बात को बोल के मेरा डिबेट ख़त्म करना चाहता हूँ। मैं सोचने के लिए थॉट दे रहा हूँ, अभी भी मैं बोल रहा हूँ, एक फिलोसोफर है जो अच्छी फिलोसॉफी का बात करता है, बीस आदमी पचास आदमी सामने सुनते हैं, उसको इज्जत करते हैं, उसको हर एक बात को। उसी जगह में एक आदमी बैठा दो जो मर्डरर है, उसको बैकग्राउंड में दस बीस मर्डर कर चुका है, वही आदमी फिलोसॉफी का बात करता है, सामने अच्छी अच्छी बात करते हैं, उससे ज़्यादा अच्छा अच्छा बात करता है। आप उस बात को मानोगे भी नहीं मानोगे। दो बार रिपीट करके मैं डिबेट मेरा बात ख़त्म करना चाहता हूँ। सब खुश रहे। Thank you very much, bye bye, take care, have a nice day, okay, bye.